Welcome back to our YouTube channel. राहें आसान नहीं होती, बल्कि हमें आसान बनानी पड़ती है। तो आइए बिल्कुल शून्य से शिखर तक हम लोग चलेंगे और भाषा व्याकरण को जानेंगे। बिल्कुल आसान शब्दों में पढ़ाएँगे और समझाएँगे भी। तो इसलिए आप पहली बार अगर इस चैनल पे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और बहुत सारे वीडियो पढ़ चुके हैं जिसको आप देख सकते हैं। और उसके बाद में जो भी हम वीडियो डालेंगे, अगर आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर रहे हैं, बेल आइकन को प्रेस कर रहे हैं, तो जो भी वीडियो हम डालेंगे वो आप तक ज़रूर पहुंचेंगे। बिल्कुल बेसिक से पढ़ाएँगे और लास्ट तक आप बिल्कुल शून्य से शिखर तक पहुंचेंगे, तो इसलिए आप इस चैनल से ज़रूर जुड़ जाएँ। तो चलिए हम अपने प्रश्न की तरफ चलते हैं। तो पहला पहला शब्द होता है कि भाषा किसे कहते हैं। अगर हम ग्रामर पोर्शन से शुरुआत करते हैं तो वहाँ पहला पहला शब्द होता है कि भाषा क्या कहलाती है या भाषा किसे कहते हैं। तो आइए हम लोग जानते हैं कि भाषा किसे कहते हैं। तो भाषा वह माध्यम है, भाषा वह माध्यम है जिसके द्वारा मनुष्य अपने मन के भावों और विचारों को प्रकट करता है। भाषा के द्वारा ही हम एक दूसरे को जान पाते हैं। भाषा से ही हम एक दूसरे से जुड़े होते हैं, क्योंकि अलग-अलग भाषा सबकी होती है। जैसे पक्षियों में अपनी भाषा होती है एक दूसरे को अपनी बात पहुंचाने के लिए, इंसानों में भी अपनी भाषा होती है। तो भाषा वह माध्यम है जिसके द्वारा मनुष्य अपने भावों और विचारों को प्रकट करता है और दूसरों के भाव और विचारों को जानता है। इस प्रकार आसान शब्दों में हम लोग जान सकते हैं कि भाषा वह साधन है जिसके द्वारा हम अपने भाव और विचारों को दूसरों तक पहुंचाते हैं और दूसरे के भाव और विचारों को समझते हैं। वह क्या कहलाता है? भाषा कहलाता है। तो भाषा, भाषा वह माध्यम है, फिर से एक बार देखिए, भाषा वह माध्यम है जिसके द्वारा मनुष्य मन के भावों और विचारों को प्रकट करता है, अपने भावों और विचारों को प्रकट करता है। वह किस तरह प्रकट करता है, भाषा कितने प्रकार की होती है, आगे हम लोग सब कुछ जानेंगे। तो पहले भाषा वह माध्यम है जिसके द्वारा मनुष्य अपने मन के भावों और विचारों को प्रकट करता है तथा दूसरे के भाव और विचारों को जानता है, तो वह क्या कहलाता है? वह भाषा कहलाता है। नेक्स्ट है, भाषा कितने प्रकार की होती है, भाषा के कितने रूप होते हैं या भाषा कितने प्रकार की होती है, तो इसको भी जानेंगे। तो भाषा के जो रूप होते हैं वो होते हैं दो रूप होते हैं। भाषा के कितने रूप होते हैं? दो रूप होते हैं। प्रत्येक भाषा के दो रूप होते हैं, कौन-कौन से हैं? तो ये एक लिखित भाषा है और दूसरी है मौखिक भाषा, यानी मौखिक भाषा और लिखित भाषा। भाषा के कितने रूप हैं? भाषा के दो रूप हैं, मौखिक भाषा और लिखित भाषा। मौखिक भाषा कैसे हम समझते हैं? तो मौखिक भाषा को यह मौखिक भाषा जो है, यह भाषा का वह रूप है जिसके द्वारा व्यक्ति बोलकर अपने भाव और विचारों को प्रकट करता है। व्यक्ति अपने भाव और विचारों को कैसे प्रकट करता है तो मौखिक भाषा में वह बोलकर प्रकट करता है। जैसे किसी को भूख लगी है तो वो बोल कर बताएगा कि यह मुझे भूख लगी है या फिर मुझे ये चीज़ चाहिए। ठीक है तो ये कौन सी भाषा है? ये मौखिक भाषा है। जैसे कुछ व्यक्तियों के बीच होने वाली बातचीत, ये कौन सी भाषा है? तो ये मौखिक भाषा है। समाचार वाचन समाचार वाचन क्या है? ये भी मौखिक भाषा है। वाद विवाद, कहानी सुनना या सुनाना, भाषण आदि भाषा के मौखिक रूप हैं। कहीं भाषण हो रहा है या कहीं टीचर एक्सप्लेन कर रहा है, ये सब मौखिक मौखिक भाषा है। मौखिक भाषा अस्थाई नहीं होती है। मौखिक भाषा क्या होती है? अस्थाई नहीं होती है। कौन क्या बोल दिया वो अस्थाई नहीं होती है और जो लिखित भाषा है वह अस्थाई होती है। इसमें दो क्वेश्चन बन जाते हैं कि मौखिक भाषा क्या होती है, अस्थाई होती है या अस्थाई होती है। तो मौखिक भाषा अस्थाई होती है, लिखित भाषा अस्थाई होती है। भाषा के दूसरा, भाषा भाषा का जो दूसरा रूप है वो है लिखित भाषा। लिखित भाषा को हम कैसे जानते हैं? तो अपने भाव और विचारों को हम लिख कर प्रकट करते हैं, उसको हम लिखित भाषा कहते हैं। जैसे किसी नोट को बनाना, किसी डायरी को लिखना, ये सब लिखित भाषा के अंतर्गत आता है। तो भाषा किसे कहते हैं और भाषा के कितने रूप हैं, इसको हम लोग इस वीडियो में जानें। और बहुत आसानी से सब लोग एक बार न समझ में आए तो आप दोबारा भी इस वीडियो को देख सकते हैं। Thank you for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।